सो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि क्या IIM से या टॉप के बी स्कूल से आप पार्ट टाइम या जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के द्वारा जो कुछ कुछ एडटेक कंपनियां ऑफर करती हैं, executive program in general management, in finance, strategy, CFO program, CEO program, बहुत सारे प्रोग्राम, क्या वो करना फायदेमंद होता है? क्या ऑनलाइन से हम मैनेजमेंट IIM से करें या चूज करें IITs या बिट्स? तो इन सब के बारे में एनालिसिस करेंगे काफ़ी डीप, क्योंकि मैंने खुद किया हुआ है। या फिर डायरेक्ट हमें MBA करना चाहिए फुल टाइम या पार्ट टाइम, लेकिन कॉलेज में जा जाके जो सैटरडे संडे होता है, या फिर हमें वेट करना चाहिए और अच्छा हो सकता है फ्यूचर में प्रोग्राम आए, because foreign universities आ रही हैं उसके बाद, या फिर हमें कोई ऐसा प्रोग्राम करना चाहिए जो सीधे सीधे कैंपस प्लेसमेंट दे। तो बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं दिमाग में लोगों के, इन सबको मैं आंसर करने वाला हूं इस वीडियो में, तो आखिरी तक बने रहिएगा। डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स मैं टच करूंगा। ऑर्गेनाइज्ड वीडियो जानबूझ के नहीं बनाया सो that सारे लोग को कुछ ना कुछ पॉइंट्स मिले। अगर मैं केवल एक पर्टिकुलर एज ग्रुप के लिए बनाता तो शायद सबको सारी जो क्वेरीज हैं वो आंसर ना हो पाता इस वीडियो में, बट इस छोटे वीडियो में I try to answer almost all the queries जो जो आपके दिमाग में आती हैं। पहली बात, अगर आप नौकरी पाना चाहते हो, कि अगर आप कहीं पे हो और आप चाहते हो कैंपस रिक्रूटमेंट हो जाए, तो जितनी भी ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं नॉर्मली इसमें कैंपस प्लेसमेंट नहीं होता है। नॉर्मली कैंपस प्लेसमेंट नहीं होता है। यस, आपने सही सुना। IITs offer करती हैं, जैसे IIT Kanpur offer कर रहा है ई मास्टर्स, उसमें भी वो असिस्टेंट देते हैं। अभी उनका कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि पहला कोहार्ट उनका निकला है, दूसरा कोहार्ट उनका रन कर रहा है, तो उसके बाद ही पता चलेगा। जिस कोहार्ट में मैं खुद हूं तो उसका फीडबैक भी मैं आपको दूंगा, ट्रू फीडबैक। और अगर आप मैनेजमेंट का कोर्स कोई करना चाहते हैं तो IIMs choose करें, कौन सा IIM choose करें, या फिर आप इस टाइप से कोई प्राइवेट ISB choose करें, या कोई और ऑर्गेनाइजेशन XLRI हो गया, MDP Gurgaon हो गया, कौन सा आपको चूज करना चाहिए इसके बारे में भी बात करूंगा। एक एक करके स्टार्ट करते हैं। पहली बात तो मैंने सबको क्लियर कर दी कि जॉब गारंटी किसी भी कोर्स में नहीं है, एक्सेप्ट ई मास्टर्स, वो जॉब के लिए बोल रहे हैं असिस्ट करेंगे, but that is yet to be proven. तो यानी आप जॉब के लिए डायरेक्ट नहीं, लेकिन हाँ करियर इन्हेंसमेंट के लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छे कोर्स हैं, बिल्कुल अच्छे कोर्स हैं। और जैसा इनका नाम है, ऑर्गेनाइजेशंस बड़े हैं, जैसा इनका नाम है उस हिसाब से ये डिलीवर भी करते हैं।
प्रोफेसर्स की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, आपको काफ़ी डीप लर्निंग मिलेगी, बट शर्त यह है कि आप उसमें इन्वॉल्व हो पाओ, क्योंकि अक्सर वर्किंग क्लास जो होता है वो सैटरडे संडे या जब भी इनकी क्लास होती है वो बैठ जाता है, बट उनका मोबाइल फ़ोन बजता है या वो शायद उतना कॉन्सेंट्रेट नहीं हो पाते। And those classes are assume to be ideal classes, तो प्रोफेसर्स भी बॉदर नहीं करते क्योंकि उन्हें पता है कि जिनको सीखना होगा वो सीखेंगे। फीस काफ़ी महंगी होती है, फीस की बात पे मैं अभी आता हूँ, कैसे कैसे किसका फीस रहता है। इसमें भी कितने टाइप के कोर्स होते हैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। जो टाइप ऑफ कोर्सेज होते हैं इसमें वो सबसे ज़्यादा जो कोर्सेज होते हैं वो जनरल मैनेजमेंट के हैं, कुछ स्पेशलाइज्ड कोर्सेज भी हैं, बट जनरल मैनेजमेंट एक ऐसा कोर्स होता है जिसमें 1 से लेके 10 साल के एक्सपीरियंस के लोगों को जाना चाहिए, because वहां पे वो लगभग सारे एस्पेक्ट को क्लियर कर देते हैं। Finance हो गया, Strategy हो गई, नॉर्मल मैनेजमेंट हो गया, सप्लाई चेन हो गया, और HR हो गया, और कम्युनिकेशन हो गया, इफेक्टिव मैनेजरियल कम्युनिकेशन, कुछ भी नहीं छोड़ा जाता इन जनरल मैनेजमेंट प्रोग्राम। अगर आप स्पेसिफिक प्रोग्राम, तो ये 0 से 10 ईयर्स, अगर आपका एक्सपीरियंस ज़्यादा है तो आप कोई स्पेसिफिक प्रोग्राम चूज कर सकते हो, लेकिन कम एक्सपीरियंस वालों के लिए भी स्पेसिफिक प्रोग्राम आता है छोटे ड्यूरेशन के लिए, 4 महीने के लिए, 6 महीने के लिए। जैसे IIM Kashipur एक स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोग्राम कराता है, बहुत अच्छा प्रोग्राम है। That is only for 0 to 2, I think 2 to 6 और 8 ईयर एक्सपीरियंस वाले एग्जीक्यूटिव के लिए रिकमेंड किया जाता है, सस्ता भी है। जो कुछ बड़े IIMs like IIM Ahmedabad और IIM Lucknow, Bangalore and Kolkata, Kozhikode, ये थोड़े इनके प्रोग्राम महंगे होते हैं। IIM Ahmedabad तो अपना काफ़ी प्रीमियम चार्ज करता है, उसका मेरा कोई अपना डायरेक्ट एक्सपीरियंस नहीं है, बट येस उनका कोर्स कंटेंट मैंने देखा वो काफ़ी अच्छा है और लोग उसकी काफ़ी तारीफ करते हैं। But that program is very expensive. अगर आप उतना अफोर्ड कर सकते हो तो नेचुरली वो नंबर 1 है, वहां से आप कर सकते हो। बट मैंने पर्सनली IIM Lucknow का एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम किया था 1 ईयर, जहां पे मुझे एलुमनाई स्टेटस भी मिला हुआ है। That is strategic management. That program was awesome. मैं कई जगह प्रोग्राम किया हूँ, MBA भी किया हूँ, बट उससे बढ़िया मैंने प्रोग्राम कहीं नहीं देखा। Genuinely value for money. That was costing approx with GST 4 lakh के आसपास था, but that program was unparalleled. The level of professors, the level of content delivery, it was amazing. मतलब मैं ओवरवेलम हो गया। एंड you won't believe, मैं जब कोर्स करके निकल रहा था, कर रहा था कोर्स, तो मेरे अंदर बार बार ये थॉट आ रहा था कि अगर मैं 10 साल पहले ये कोर्स करता तो परहैप्स मेरी लाइफ, मेरी स्किल लेवल बहुत ऊपर जाती और मैं प्रोफेशनली बहुत ऊपर होता। तो वो एक मेरे लिए अफसोस है, लेकिन कोई भी चीज़ अफसोस नहीं करनी चाहिए, जब मिले तभी सवेरा। तो I am really enjoying that status, मुझे बड़ा अच्छा लगा। और उसके बाद मैंने अपनी प्रोफेशनल लाइफ में काफ़ी चेंजेस लाए and everything is going a very positive way. तो IIM Lucknow का ये मेरा एक्सपीरियंस रहा। एक और IIM से मैंने जनरल मैनेजमेंट किया, वो पोस्ट ग्रेजुएट सर्टिफिकेशन था, that was also good, but IIM Lucknow was far far ahead with that one. तो ये मेरा ओपन अपना व्यू है, I am really sorry अगर कोई उसको बुरा लगे किसी को। फिर IITs की बात कर लेते हैं। IITs का जो स्टैंडर्ड है वो जनरली थोड़ा सा वो और अपने आप को प्रीमियम समझते हैं, but they are very good and premium in technology part. Management में अभी थोड़ा सा मुझे लगता है कि हल्का सा मिसिंग है कुछ, वो उतना अच्छा डिलीवरी नहीं होती है, उतने अच्छे प्रोफेसर तो सारे अच्छे होते हैं, बट जो लर्निंग एक्सपीरियंस है परहैप्स IIMs जितना अच्छा नहीं है, but the evaluation part in IITs is really very tough. IIMs में थोड़ा सा इवेल्युएशन ईजी भी होता है, they are not very strict, but IITs are very tough in evaluation part. वो आपको एक्सपेक्ट करते हैं you devote time, you devote at least double और ट्रिपल टाइम what they teach, उससे 2 गुना 3 गुना ज़्यादा टाइम आप उनको दो, तब आप उस कोर्स को कोप अप कर सकते हो। So they have very high content concentrated in a less time, so that is very tough for those who are very they have very tight schedule, उनके लिए बड़ा टफ है। अदरवाइज वो भी वैल्यू एडिशन है, वैल्यू फॉर मनी है। तो वो सारे जो नए लोग हैं वो अगर अपना जॉब चाहते हैं कि कैंपस प्लेसमेंट हो तो they should go for the full time MBA, but उसके लिए कैट क्वालिफाई करनी पड़ेगी। बाकी जो ये जो स्ट्रैटेजिक वगैरह होता है पार्ट टाइम होता है, एग्जीक्यूटिव के लिए होता है, इसमें एक्सपीरियंस और इंटरव्यू चलता है। IITs का स्क्रीनिंग थोड़ा और टफ है, बाकी में स्क्रीनिंग इतना टफ नहीं है। नॉर्मली कोई भी बंदा एक टेस्ट लेते हैं वो अच्छे प्रोग्राम के लिए, एग्जीक्यूटिव वाले के लिए वो क्वालिफाई कर सकते हो। अगर आप बेसिक मैनेजमेंट में आप वर्क कर रहे हो 6-7 साल 10 साल, तो आप क्वालिफाई कर सकते हो। बट येस, वैल्यू एडिशन बहुत होगी जिससे आप अपने करियर में बहुत आगे जा सकते हो। करियर में आप आगे कैसे जाओगे, एक तो आपके पास एलुमनाई स्टेटस आ जाएगा, एक्सपीरियंस आ जाएगा नेचुरली, और थिंकिंग जो विजन है वो बहुत बढ़ जाएगा। You start thinking in a broader way, you start applying those concepts जो आपने सीखा है वो आप अप्लाई करने लगोगे, जो मैनेजमेंट को बड़ा क्लियरली दिखेगा। तो आप एक बड़े रोल पे जंप कर सकते हो। You can start from here and you can reach there within 3 years और 2 ईयर और इवन 1 ईयर। जहां पे आप 10 साल में जाने वाले थे शायद अब 2 साल 1 साल में आप पहुंच जाओगे। तो मैं सबको बहुत हाईली रिकमेंड करूंगा ये प्रोग्राम को। बट बिफोर गोइंग अहेड बहुत ज़्यादा राय मत लीजिए लोगों से, because आप अगर बहुत ज़्यादा सजेशंस लेंगे तो सबके अपने एक्सपीरियंस है। ये मैं डिस्क्लेमर बताता हूँ आखिरी में। क्या होता है कि मैं IIM Lucknow से पढ़ा हूँ तो मैं बायस्ड होके बोलूंगा IIM Lucknow is the best. IIM Bangalore वाला बोलेगा बंदा वो IIM Bangalore is the best, Kolkata वाले बोलेंगे कोलकाता is the best. तो ये आपको, और कहीं पे कोई, मैं अगर IIM Kolkata से नहीं पढ़ा हूँ तो मैं कुछ ज़्यादा नहीं बोल सकता उसके बारे में, मुझे मना भी नहीं करना चाहिए। IIM Ahmedabad के बारे में अगर मैं मना कर दूं तो गलत कर रहा हूँ। तो आपको कई लोग सजेशन देंगे हार्वर्ड से कर ले यार, हार्वर्ड में भी सिमिलर प्रोग्राम है, या कोई फॉरेन की और यूनिवर्सिटीज रिकमेंड कर देंगे वहाँ से कर लो, यहाँ से क्यों कर रहे हो, बहुत फीस है। ये टोटली आप पे डिसाइड करता है, क्योंकि वो कैंपस विजिट भी कराते हैं। आप देखो कहाँ पे आपको ज़्यादा वैल्यू एडिशन मिलेगा, कंटेंट आप देखो क्या क्या कंटेंट कवर किया जा रहा है, कौन कौन से प्रोफेसर उसको कवर करने वाले हैं, वो बहुत मैटर करेगा कि प्रोफेसर जो आपको पढ़ाने वाले हैं उनके बारे में आप फीडबैक ले सकते हो। तो मैं जैसे IIM Lucknow में पढ़ा था तो वहाँ पे मैं नाम नहीं ले सकता यार, सारे प्रोफेसर बहुत अच्छे थे। स्पेशली वहाँ पे अनादि पांडे सर थे, तो he was excellent, उससे बढ़िया मैंने उनसे बढ़िया कोई टीचर देखा ही नहीं यार। और उसके बाद director Archana ma'am, professor Sahu जो इकोनॉमिक्स के थे, बहुत मतलब Finance के प्रोफेसर थे, बहुत अच्छे प्रोफेसर, मतलब कॉन्सेप्ट ऐसे ऐसे क्लियर किया। और उसके बाद मिसेस पांडे मैम थी, कम्युनिकेशन की क्लास वो बहुत एक्सीलेंट क्लास थी, बाकी सारे प्रोफेसर्स भी बहुत अच्छे थे वहाँ पे, तो वो एक वैल्यू एडिशन था मेरे लिए काफ़ी। IITs is still running, but yes lot of new things are Being covered in that course जो IIT में चल रहा है वो अलग कॉन्सेप्ट है, बट IIM वाला डेफिनेटली मैं अभी भी उसको चेरिश करता हूँ कि बहुत अच्छा कोर्स था और थोड़ा सा बुरा लगता है पहले क्यों नहीं किया। तो I hope इस थोड़ा डिस्कशन ऑनेस्ट टॉक से आपको कुछ हेल्प मिलेगा इन डिसाइडिंग। लेकिन ये तो आखिरी में बोलूँगा, लाइफ आपकी बदल जाएगी अगर आपने नहीं किया है तो करिए ज़रूर।